नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गोगी और ये है YU Yureka Black का अनबॉक्सिंग वीडियो। ये हैंडसेट मैंने Flipkart से ख़रीदा है, मुझे पड़ा ये आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में। ये Chrome Black variant है। मैं एक्चुअली Matte Black ख़रीदना चाहता था लेकिन वो अवेलेबल नहीं था, इसलिए मैंने ये ख़रीदा है। ये है Yureka Black का box पैक। यहाँ पर आप देख सकते हैं Yureka Black लिखा हुआ है और जो बॉक्स है वो ब्लैक कलर का है। ये हैंडसेट का पूरा स्पेसिफिकेशन बॉक्स के ऊपर क्लियरली मेंशन किया हुआ है। पाँच इंच के स्क्रीन के साथ में आता है, full H D resolution, I P S display है, two point five D curve glass है और Corning Gorilla Glass three protected है, यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। Four G with voice over L T E support करता है। इसमें Snapdragon octa core processor है, चार जी बी रैम है, thirty two G B internal storage space है, sixty four G B external card support है, तेरह मेगापिक्सल का कैमरा है, रियर कैमरा, आठ मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है और तीन हज़ार एम ए एच का इसमें नॉन रिमूवेबल बैटरी है। तो चलिए हम इसकी अनबॉक्सिंग शुरू कर देते हैं। तो जैसे ही आप बॉक्स खोलेंगे आपको बॉक्स के अंदर मिलेगा ये Yureka Black handset और ये Chrome Black कलर का है। दिखने में ये हैंडसेट काफ़ी आकर्षक है, बहुत ही ग्लॉसी फिनिशिंग है और ये टोटली काले रंग का है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये बहुत ही ग्लॉसी लुक देता है और इसका जो ये पीछे वाला भाग है कुछ हद तक ये प्लास्टिक की तरह दिखता है। वैसे तो इसकी बॉडी मेटल से बनी हुई है, लेकिन जो पीछे वाला भाग है वो प्लास्टिक के जैसा फील देता है। हैंडसेट काफ़ी स्लिम है और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। इस हैंडसेट में आपको मिलता है तीन हज़ार एम ए एच का नॉन रिमूवेबल बैटरी। ये है फ्रंट स्क्रीन और इसके ऊपर एक factory fitted screen guard भी आया था जिसकी क्वालिटी बहुत ही बेकार है, तो बेहतर होगा कि आप उसे निकाल दें और अगर आप चाहें तो इसके ऊपर एक अच्छा सा screen guard लगा सकते हैं। वैसे ज़रूरत तो नहीं है क्योंकि इसके ऊपर है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री प्रोटेक्शन। इसका जो display क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छा है। बॉक्स के अंदर आपको एक screen guard भी मिलता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉक्स के अंदर ये है SIM tray ejector pin और इस पैकिंग के अंदर आपको मिलता है ये सारी चीज़ें। इसमें है user manual, warranty card, सार इंफॉर्मेशन का पैम्फलेट है और ये है सिलिकॉन केस जो हैंडसेट को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगा और ये बहुत ही बेकार लगता है क्योंकि वाइट कलर का है। बेहतर होता अगर कंपनी ब्लैक कलर का सिलिकॉन कवर देती। और बॉक्स के अंदर ये आपको travel charger भी मिलता है। इसकी जो रेटिंग है ये है फाइव वोल्ट्स one point five amperes. Box के अंदर आपको एक data cable भी मिलता है। ये है U S B to micro U S B cable और आपने देखा होगा सारी चीज़ें ब्लैक कलर की है। और ये है आखिरी कंटेंट, एक earphone. ये स्टैंडर्ड क्वालिटी का earphone है, इसकी क्वालिटी इतनी खास नहीं होगी।
लेकिन एक earphone box में इंक्लूडेड है। तो बस ये सारी चीज़ें आपको मिलेगी इस बॉक्स के अंदर। इस हैंडसेट का पूरा रिव्यू मैं जल्दी लेके आऊँगा। ये हैंडसेट Wiko के हैंडसेट की तरह दिखता है। इसे आप कॉपी तो नहीं कह सकते, लेकिन ये re-branded handset है। कॉपी करना और रीब्रांड करना इनमें काफ़ी अंतर है। तो इसका रिव्यू मैं जल्दी लेके आऊँगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने कमेंट्स दीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।